हेलो जाइन चात्रों वेलकम है आप सभी का अमारे यूटूब चलापर दोस्तों यहाँ पर जितने भी चात्र आईटी आई पास आउट हो चुके हैं उनके लिए बहुत ही खुस खबरी की बात यहाँ पर आचुकी है भाय सरकार द्वारा जो कि यहाँ पर जितने भी आईट कर लिया जाएगा तो देखिए आगเอ क्या अपडेट से मैं आपको बताऊंगा उससे पहले आपको चलाप पर नयए हैं अभी तक सबस्क्राइब नहीं किये हुए हैं तो आपको सब्सक्राइब करके बेलागर को आल पास छेट कर लिजिए आपको नीचे सब्सक्राइब ब या फैसला जी या फ्रेंट्स यहाँ पर जो आपका अगनीपत इसकीम चल रहे है गवर्मेंटेट की चार साल का तो उसमें आप लोग को बोनस नमबर दे करके आपको सेलेक्शन 100% मिल जाएगा तो देखिए क्या इसकीम है आप लोग का अगनीपत इसकीम में केंद सरकार ने ITI छात्रों के लिए अन्य उमिद्वारों के मुकाबले टेकनिकल काटेगरी में बोनस नमबर देने का फैसला किया है इससे ITI पास छात्रों को बड़ा फायदा होगा इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इस्टिट्यूट यानी ITI पास छात्रों के लिए बड़ी खबर है शरकार पर ने सेना से जुड़ने का बेहतर ओसर ITI पास छात्रों को मुहया करवाया है ITI पास छात्रों को अन्य उमिद्वारों के मुकाबले टेकनिकल काटेगरी में अगनिवीर की भरती में बोनस नमबर मिलेगा ये फैसला केंद सरकार ने लिया है तो ITI छात्रों के लिए इसे लेकर Ministry of Skill Development and Industrial MSDE ने परसिछण महानिदेशक ने सभी ITI सहस्थानों के प्रिस्पल को लेटर लिखकर दिसा निर्देश भी जारी किया है। इसे लेकर प्रिस्पल की होने पर 40 नंबर और जिसके पास एक साल का कोर्स है उन्हें 30 नंबर देकर प्राधान बनाया है। इसे उनके वीतर इस भरती में सामिल होने की कौतुहल तेज होगी साथ ही छात्रों को देश सेवा करने का मौका भी मिलेगा और यहाँ पर आपको बता देगी सोरा जनवरी को पीम मोदी ने अगनी वीरों के पहले बैच को समभोधित किया साथ ही उन्हें सुपकामनाय भी दी है इस मौके पर उन्हें साथ रच्छा मंत्री राजनाज सिंग भी मौझूद रहे ठीक है तो फ्रेंट्स यहाँ आई टी आई छात्रों के बहुत ही पर मिला हुआ है और आगे चलके आपको क्या अपडेट्स आती है इसको लेकर मैं आपको यह भी आपको बताऊंगा तो आप लोग इसे अपलाई जरू की जाएगा क्योंकि आप लोगों को इसमें 100% सेक्षन आपको दिया जाएगा धन्यवाद